नमस्ते दोस्त, दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आप लोगों के सामने नई रेसिपी लेकर आई हूँ। मैंने आज कच्चे आलू की टिक्की बनाई है। मैंने देखिए दो कच्चे आलू लेके उनको साफ़ कर लिया है। अब मैं इसी से आलू की टिक्की तैयार करूँगी। आपको ऐसे दो आलू लेकर बड़े ही आलू रहेंगे तो वो ज़्यादा अच्छे रहेंगे क्योंकि हमें लच्छे करके पकौड़ी बनानी है। बड़े आलू का लच्छेदार अच्छे से बनता है। ये बड़े आलू ही प्रयोग करेंगे तो वो ठीक रहेगा। मैंने देखिए दो आलू लेके उनको अच्छी तरीके साफ़ कर लिए हैं। ये आप दो मिनट में अच्छी तरीके झटपट बना सकते हैं। आइए अब हम इसको लच्छेदार तैयार करते हैं। मैंने यहाँ देखिए इस कद्दूकस का प्रयोग किया है। इसमें छोटे बड़े सभी बारीक हैं, मगर मैंने यहाँ बड़े ही सांचे से करना है आपको। वो बड़े वाला आलू लेके इसमें कद्दूकस करेंगे, जिससे इसका अच्छे से लच्छेदार तैयार हो जाए। ये देखिए मैंने कद्दूकस करके एक प्लेट में निकाल लिया है। ये देखिए कितने अच्छे, ज़्यादा बारीक नहीं, इसलिए बड़े वाले सांचे में हमने किया है। इसको कद्दूकस करके फिर एक पानी में बॉयल में निकाल लेना है। बॉयल में पानी रहे जिससे कि हमारा आलू काला ना हो। ये देखिए हमने कद्दूकस करके उसको बॉयल में डाल दिया है ऐसे, जैसे हमारा आलू काला ना पड़े। फिर इसको हम एक छलनी में छान के कपड़े में निकाल लेंगे। फिर इसका हमको पानी शौक करना है। इसमें पानी बिल्कुल न रहे। आप टिश्यू पेपर या कॉटन का प्रयोग कर सकते हैं। मैंने यहाँ देखिए नैपकिन का प्रयोग किया है, जिससे इसका पानी अच्छी तरीके निकल जाए। आपको इसको अच्छी तरीके से दबाकर इसका पानी निकालना है। इसको हम फिर ऐसे दबाकर पाँच मिनट के लिए बंद करके रख देंगे, जिससे इसका पानी अच्छी तरह सॉक कर ले। पानी को अच्छी तरीके निकलने देना है हमको। अब इसको हम पाँच मिनट बाद चेक करेंगे। ये देखिए पाँच मिनट हो चुका है। अब इसको हम चेक करेंगे। आप देख सकते हैं कि कपड़ा एकदम गीला हो चुका है। इसने पानी को अच्छी तरीके सॉक कर लिया है। अब इसको हम, ये देखिए आप लोग, पानी इसमें बिल्कुल नहीं है। इसका पानी अच्छी तरीके निकल चुका है। अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे।
अब इसको बाउल में निकालने के बाद इसका बैटर तैयार करेंगे टिक्की के लिए। ये देखिए हमने लिया है maida, लाल मिर्ची पाउडर, नमक, ginger garlic pest. इन सबको मिलाकर हम तैयार करेंगे। सबसे पहले हम उसमें maida ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके maida इसमें डालना है हमको। हमने जितना maida लिया है उस उतना तो इसमें हो ही जाएगा पूरा। इसमें मैदे को हमको डाल देना है। फिर उसके बाद हम डालेंगे मिर्ची पाउडर। आप अपने स्वाद अनुसार मिर्ची का प्रयोग कर सकते हैं, कम ज़्यादा। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक। ये भी अपनी इच्छा अनुसार ही प्रयोग कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे ginger garlic pest एक चम्मच। इसमें पानी हमको नहीं डालना है, उसी में हमको बराबर इसको मिक्स करना है। ये देखिए, हमने कढ़ाई को गर्म होने के रख दिया है। अब उसमें हम डालेंगे ऑयल। मैंने यहाँ सरसों के ऑयल का प्रयोग किया आप रिफाइंड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है। हमने उस बैटर को अच्छी तरीके मिला लिया है। अब उसकी हम टिक्की तैयार करेंगे। ये देखिए, इसका बैटर हमको ज़्यादा गोला नहीं रखना है। इसको ऐसे ही राउंड शेप दे के तैयार कर लेंगे। बिल्कुल ऐसे। फिर इसको हम तेल में फ्राई करेंगे। इसको हमको जब तक लाल ना हो जाए तब तक फ्राई करना है। मैंने बारी बारी करके देखिए उसमें फ्राई कर रहे हैं हम लोग। आप देख सकते हैं जैसा कि जब तक ये पूरी तरह अच्छी तरीके लाल ना हो जाए तब तक हम इसको फ्राई करेंगे और बराबर चलाते रहेंगे। इसको ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है, न ज़्यादा मीडियम फ्लेम ही रहे। ये देखिए ऐसे ब्राउन हो जाए तब हमको टिक्कियों को बराबर से अलट पलट के चेक करना है। ये देखिए इसका लाल रंग हो गया है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
ये रेसिपी बच्चों को बहुत पसंद आएगी। ये देखिए कितना ही क्रिस्पी और कुरकुरी पकौड़ी तैयार हुई है। आप इसको घर में बनाकर ज़रूर ट्राई करिए, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो गाइस तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you. सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करिएगा। बच्चों की तो ये स्पेशलिस्ट डिश है। मैंने ये न्यू रेसिपी तैयार की है। अगर आपको पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.